दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कीबोर्ड के बारे में इस वीडियो के अंदर आपको कीबोर्ड की पूरी कम्पलीट जानकारी मिलेगी जिसमें मैं आप सभी को बताऊँगा कि कीबोर्ड में आखिर कितने बटन होते हैं और साथ में हम लोग बात करेंगे कि keyboard को कितने भागों में बाटा गया है एक तरीके से आप कह सकते हो कि keyboard की ये master class होने वाली है और आप अगर इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो आप keyboard के master बन जाओगे यानि कि keyboard के बारे में आपको पूरी complete जानकारी हो जाएगी तो नमस्कार दोस्तों मेरा नामी गुलाब और आप देख रहे हैं गुलाब गुरू कंप्यूटर स्मार्ट क्लास तो सबसे पहले बात करते हैं कि keyboard में कितने बटन होते हैं तो यह जो keyboard होता है इसमें कुल 104 बटन होते हैं किसी किबोर्ड में 105 बटन भी होते हैं और जो special keyboard होते हैं उनमें जो है 108 बटन होते हैं जादा तर जो normally use में keyword आते हैं उसमें 104 बटन ही होते हैं किसी भी दुकान पर या फिर को इन्सेट वगरा में जो normally keyboard इस्तमाल होते हैं उसमें 104 keys यानि 104 button होते हैं अब बात करते हैं कि keyboard को कितने भागों में बाटा गया है तो keyboard को कुल 4 भागों में बाटा गया है सबसे पहले भाग को बोलते हैं function keyboard इसको function keys के नाम से भी जाना जाता है जिसमें एक से लेकर के 12 तक यानि 12 तक keys होती है और जो दूसरा भाग है वो सबसे बड़ा भाग है इसको जो है alphanumeric keyboard बोला जाता है इसको आप अगर main keyboard भी कहो तो गलत नहीं होगा इसे alphanumeric keyboard इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें alphabetical letter भी होते हैं और साथ में numerical letter भी होते हैं बात करें ये जो alphanumeric keyboard है तो इसमें जो है total 62 button होते हैं यानि 62 button होते हैं ये सब जो button दिये गए हैं ये सब के सब button इसी के अंतरगत आते हैं अगर बात करें तीसरे भाग की तो ये है इस भाग को जो है כ proportional control keyboard भोल जाता है इससे हम अपने कर्सल को control करते हैं और चोथे भाग की बात करें तो ये है इसको numerical keypad या keyboard बोल जाता है जिसमें numbering होती है अब जो है हम लोग बारी बारी से सब भी बटन्स का इस्तमाल करना सीख लेते हैं कि कौन सा बटन किस काम में आता है तो सबसे पहले यह जो बटन आपको दिखाई दे रहा है इस बटन का नाम ESC है यानि इसकेप की बटन यह बटन हमारे तब काम में आता है जब हम किसी प्रोग्राम या फाइल को एक्जिट करना चाहते हैं यानि किसी प्रोग्राम या फाइल में से बाहर जाना चाहते हैं ज्यादा तर इसका इस्तमाल टैली में यूज होता है टैली के सौफ्ट्वेर से बाहर आ सकते हो जैसे कि अभी हम MS Word में हैं और यहां पर अगर मुझे नंबरिंग टाइप करनी है तो यह जो उपर के लैटर दिये गए हैं इन में से आप कोई साभी नंबर टाइप क्लिक करोगे तो वो टाइप होगा जैसे कि मैं यहां पर जो है 45678 इस तरह के से प्रेस कर रहा हूं तो यह नंबर टाइप हो रहे हैं लेकिन अगर इसी में मुझे यह जो उपर की साइड में स्पेशल कैरेक्टर दिये गए हैं अगर इन्हें टाइप करना होगा तो अगर मुझे बनाना है तो दो नंबर का जो बटन है उसको दबाऊंगा तो एड दिरेट आजाएगा शिप्ट बटन आपको दबाके रखना है यह ध्यान देना है इस तरीके से आप शिप्ट बटन दबाके कोई भी उपर वाले नंबर में से स्पेशल कैरेक्टर को यहां पर यहैं जड़ेक तैपर कडर सकते हैं और यह जो कीबूल है वह क्योवारिटि कीबोर्ड है और इसका आइदिया यहां से लगा सकते हूं कि सब्से से Ac может में ही कि erty लिखार है यानि कि यह क्योआरी कीबूल है और परजेंट टाइmouth में ज्यादातर कीवरिटि people क्योड़ का इस्तमाल कर सकते हो एक्जामपल के लिए जैसे कि मैं यहां पर आ चुका हूं अगर मैं जो है इस्पेस चाहिए एक से ज्यादा यानि काफी लंबा इस्पेस चाहिए तो मैं जैसे ही कीबोर्ट से टैप बटन दबाऊंगा तो आप देख सकते हो यहां से कि इतने दूरी का इस्पेस हमें जो है मिल चुका है तो अगर आपको ज्यादा इस्पेस चाहिए तो आप टैप बटन का इस्तमाल कर सकते हैं वहीं जो अगला बटन हमारा है वो है कैप्स लॉक बटन इस बटन का इस्तमाल करके आप जो है कैप्स लॉक यानि कैपिटाल लैटर को लॉक कर द दिए गए हैं अगर आप इसमें से कोई भी लेटर टाइप करोगे तो वो capital लेटर में टाइप होता है जैसे कि हम लोग यहां पर आ गये हैं और मैं अपने keyboard से जो है caps lock button को on कर देता हूं caps lock button को on करने बाद जैसे मैं keyboard से कुछ भी type करूँगा तो वो capital लेटर में type होगा अब बात करते हैं shift button की तो इस बटन का इस्तमाल करके अगर आपको कोई एक लेटर capital में लिखना हो या फिर कोई एक लेटर small में लिखना हो तो आप जो है इस बटन को hold करके रखेंगे यानि दबा कर रखेंगे और उस लेटर को दबाएंगे तो हो capital में भी आजाएगा small में भी आजाएगा कैसे करना है चलिए मैं आपको practically समझाता हूं जैसे कि अभी जो है मेरा caps lock button on है और मैं कुछ भी लिखूंगा तो capital letter में type हो रहा है लेकिन इस बीच में अगर मुझे इस small letter में लिखना होगा तो इसके लिए मैं अगर shift button दबा के उस letter को press करूँगा तो वो small में आ जाएगा अगर मैं जो है caps lock button को off कर देता हूं और इसके बाद कुछ भी type करता हूं तो वो small में type हो रहा है लेकिन इस बीच में अगर मुझे जो है कोई letter को capital letter में type करना होगा तो इस बीच में मैं अगर shift के साथ उस button को दबाऊंगा तो वो जो है capital letter में type होगा आप इस तरीके से समझे काफी ज़्यादा आसान होगा जैसे कि यह paragraph लिखा गया है और इस paragraph के शुरू में आप देख से लिए जो वी है यह capital letter में लिखा है इसी तरीके से अगर मुझे जो वीडियो लिखना है वह capital letter में वी लिखना है तो मैं पहले वी मतलब shift दबाऊंगा इसके बाद वी दबा दूँगा इसके बाद मैं छोड़ दूँगा इसके बाद आल सेलेक्ट हो जाएगा control s दबाऊगे तो save का आ जाएगा control x दबाऊगे तो cut हो जाएगा for example के लिए हम लोग यहाँ पर आ गए हैं और इसे मुझे select करना है तो सभी को अगर select करना है तो मैं control के साथ दबा के उसको रखना है control को और इसके बाद ए दबाऊगे तो all select हो जा करोगे तो वापस आजाएगा तो इस तरीकी से आप समझ सकते हो कि control का इस्तमाल shortcuts बनाने में बहुत ज्यादा काम में आता है उसी की बगल में आपको एक बटन दिखाए देगा Windows का इस बटन का इस्तमाल करके आप जो है अपने computer में start button को open कर सकते हो जैसे कि for example के लिए हम ल स्टार्ड बटन चलो हो जाएगा आप क्या करिए कि जिस भी computer या फिल laptop पर आप बैठे है Windows बटन दबा के देखिए start button खुल जाता है अब बात करते हैं इसी की बगल में एक button है जिस पे लिखा हुआ है alt इसका full name की बात करें तो इसका नाम है अल्टर जिस तरीके से control के साथ किसी दूसरी button को दबाने से भी shortcut बनता है जैसे कि मैं यहां पर Google open कर रहा हूं और मुझे direct इस software से बाहर आना है तो इस condition में alt के साथ F4 button दबा दूँगा तो direct मैं वहां से जो है बाहर चलाओंगा और वो program जो है close हो जाएगा यानि direct बंद जाएगा तो alt button का यानि alter button का इस्तमाल भी shortcut के रूप में ही काम आता है अल्ट को मिलाकर control को मिलाकर और shift को मिलाकर यह तीनों combination की बोला जाता है और यह modify की भी बोला जाता है इन सभी को इन सभी को मिलाकर के shortcut बनाये जाते हैं जब हम आगे आने वाले video में shortcut के बारे में बात करेंगे तो इसे जो बने हु इसका मतलब होता है जगह अगर आपको जगह बनानी है वहीं बीच में तो आप उहां पर जगह बना सकते हैं जैसे कि example के लिए मैं यहां पर आ गया हूं और मैं जैसे कि यहां पर आने के बाद इसате अगर दभाओंगा तो यहां पर बन गया है इसके प textureooh ढाप करोंगे फि shift हुआ और windows हुआ और control ये सारे के सारे बटन इधर भी दिये गए हैं अभी आप यहां पर देख शिकते हूँ ऐसा इसलिए किया जाता है keyboard में कि जब हम लोग keyboard पर typing करते हैं तो ये जो इधर का area है इतना हम लोग right hand से मतलब use में ले ले और ये जो इतना area है इसको हम लोग left hand से यूज में ले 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 ताकि जब भी हमें shift की ज़रुद पड़े और इधर के बड़े लेटर टाइप करने पड़े तो हम इधर के बड़े लेटर टाइप करने की ज़रुद पड़े तो इधर का shift या फिर control मतलब जो लाहिना हां थे ये इन बटन को हम इस्तमाल में ले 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 एक तरीके से आप यह कह सकते हो कि यह हमारे सहूलियत के लिए दो बटन दिये गये हैं ताकि हमको दिक्त ना हो उसी के ऊपरिंग बटन दिया गया है इंटर का इस बटन का काम जो है किसी program या file में इंटर करने के के लिए के जाता है जैसे की अगर आप कहीं पर वगएरा भर हो और इंटर बटन दबा देते हो तो वह आपका सब्मिट हो जाता है वहीं जो हैं इंटर बटन का काम एक नई बनाने के लिए भी किया जाता है जैसे कि माली जी मुझे इसके बाद जो है अब टाइप नहीं करना है और इसके बाद एक नई लाइन बनानी है तो इसके लिए मैं कीबोर्ड से इंटर बटन दबाऊंगा तो एक नई लाइन बन जाएगी और सुरू से हम यहां पर कुछ टाइप कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं इसी के ऊपर एक बटन है बैक स्पेस का इस बटन का काम हम लोग जो है कोई गलती हो जाती है तो उसको बैक करने के लिए उसको कट करने के लिए करते हैं चलिए मैं इसको यूज करके दिखाता हूं जैसे एक का left button दबा के उतने word को select कर लिए इसके बाद कीबोर्ड से बैक स्पेस्पेस बटन दबाइए वो सारे की सारे word वहां से डेलीट हो जाएंगे। यान कि cut हो जाएंगे अब बात करते हैं इन बटन के बारे में में तो यह बहुत ही काम के button हैं जिसमें यह जो सबसे पहला button है इसको बोला जाता है print screen button इस button को दबाने से आपका क्या होगा कि जो भी आपके desktop पर जो भी screen है उस पर जो भी program चालोगा उसका एक screenshot copy हो जाएगा और आप उसे जो है कहीं पर भी paste करके उसे सेव कर सकते हो यानि कि एक तरीके से आप कह सकते हो कि इससे हम लोग जो है screenshot लेने का काम करते हैं उसी के बगल में एक button है scroll lock अगर आप इस बटन को दबा देते हो तो यहां पर यह देखिए यह जो button है यहां पर यह जलने लगेगा इस button के दबाने से यहां पर एक बत्ती जलने लगेगी इस पर और यह जब बत्ती जलने लगेगी तो यह जो scrolling का मतलब यह जो माउस को हम लोग तो ऊपर नीचे दायबाय लेके जाते थे करसल को तब ये करसल ऊपर नीचे दायबाय नहीं जाएगा ये mouse का काम करने लगता है और इसी के बगल में एक बटन है Page, Break का तो इसका काम क्या है मैं आपको बताता हूँ इसका काम है किसी भी Page में ब्रेक लाना, ब्रेक मतलब तोड़ देना वहीं से, माली जी आपको किसी पेज में बस उतना ही टाइप करना था और इस बटन को आप दबा रेते हो तो पेज में ब्रेक लग जाता है, यानि पेज वहीं से जो है टुकडों में बढ़ जाता है, उपर का इससा अलग हो इसी के ठीक नीचे एक बटन है, डिलीट बटन का, ये काफी जादा इंपोर्टेंट है, डिलीट बटन का इस्तमाल हम लोग किसी भी टेक्स्ट को या फिर फाइल को या फिर फोल्डर को या फिर फोटोस को डिलीट करने के लिए करते हैं, जैसे कि हम जैसे इसको डिलीट क हुआ पर जाने के लिए करते हैं यानि शुरुवात में जाने के लिएizar है करों पर हूँ अब आप। बटन करसर है और जैसे किअ कीबोर पक्राइब है और जिकिन पर इस सलीन लिए और इसी के नीचे एक बटन है इंड बटन इंड बटन होम यह उपिछीड है कि हम लोग यह जो टेकस्ट लिखा है हमने इस समय के हौनगम हैं और जैसे मैं की बोर्ट तो हम इस लाइन के लास्ट में आ यानि आप अपने keyboard से home button दबाओगे तो इस line के शुरू में चले जाओगे वहीं अगर आप जो है keyboard से end button दबाते हो तो उस line के last में आप चले जाओगे अब बात करते हैं एक button और यहाँ पर है page up page up button का काम होता है कि page को उपर लेके जाना जैसे कि माली जे मैं page के सबसे नीचे हिसले पर हूँ और जैसे ही मैं keyboard से page up button दबाता हूँ तो मैं जो है page के सबसे उपर वाले हिस्से पर आजाओगा वहीं नीचे की side में दिया गया है page down तो यह जो है page up का page down opposite है जैसे कि मैं page के उपर हिस्से पर हूँ और मुझे नीचे की side में जाना है तो इस condition में keyboard से page down बटन दबाऊँगा तो मैं page के नीचे side में आ जाऊँगा इसके बाद यहां पर चार buttons दिये गए हैं जो कि उपर की side नीचे की side दाएं और बाएं की तरफ indicate कर रहे हैं यानि कि इससे जो है जो आपका करसल है उसको आप control करते हो उपर नीचे दाएं बाएं जाने के लिए जैसे की यहां पर में आ गया हूं और मैं अपने keyboard से अगर अप करसल दबाऊंगा यानि उपर वाला तो मैं देखिए उपर की side में जा रहा हूं वहीं अगर मैं नीचे वाला करसल दबाता हूं तो देखिए हमारा जो यह mouse जो करसल है और यहां पर जो मैं अगर right की side में वाता हूं तो लेफ्ट जा रहा हूं यह जो चार बटन है इनका इस्तमाल करसर को उपर नीचे दाइव आए जाने के लिए किया जाता है अब बात करते हैं इस Keyboard के बारे में जिसको निमेरिक Keyboard बोला जाता है इसमें जो सबसे पहला बटन दिया गया है इसको num block बोला जाता है अगर ये num block बटन आपका on नहीं रहेगा तो ये जो ये एक से लेकर 9 तक कीज हैं ये काम नहीं करती हैं ये इसको on करने के लिए जैसे ही आप इस पर प्रेस करोगे तो ये जो एक लिखा हुआ है यहां पर एक बत्ती जलेगी और बत्ती जलते ही आप ये समझ जाएंगे कि ये on हो चुका है जब तक ये on नहीं होगा तब तक एक से लेकर 9 तक ये जो कीज हैं ये काम नहीं करेंगी बाकि ये सारी चीजे काम करती हैं तो यहां से num block के बारे में आपको पता चल गया होगा और यहां से आपको तो पता है कि numbering ही type होगी numbering वैसे आप यहां से भी type कर सकती हो लेकिन इसके मुकाबले में यहां से type करना काफी ज्यादा आसान होता है वहें पर यह जो सारे बटन दिये गए हैं यह जो भाग का बटन है अगर कोई भाग वगरा करना हो तो आप इस बटन का इस्तमाल करेंगे यह जो गुड़ा का बटन है औ और एक डिलेट डिल बटन है और जीरो है एक इंटर बटन यहां पर भी दिया गया है और यह एक इंटर बटन यहां पर भी दिया गया है दोनों का काम सेम है आप कोई साभी बटन इस्तमाल कर सकते हो वहीं इस की बोर्ड में उपर की साइड में भी यह तीन बटन दिये जाता है यानि आवाज पूरी दरेगे से बंद हो जाएगा तो दोस्तों इस कीबोर्ड में जो मैंने कीज को छोड़ा है वह यह वन से लेकर के यह 12 तक है जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यह जो कीज हैं किसी इस पेशल काम में ही इस्तमाल होती है आगे आने वीडियो में मैं इस पेशल इस पर एक वीडियो बना करके सिर्फ और सिर्फ इन्हीं के बारे में जानकारी दूंगा तो मैं आपको पूरा कीज जो है छब गई होंगी किस कीज का क्या काम होता है कैसे इस्तमाल करते हैं अगर आपको यह जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए अगर आपके मन में कोई सवाल है या सुझाव है तो आप हमें नीचे कॉमेट करके पूछ सकते हैं दखने हैं